नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Franklin India small companies fund के बारे में। ये fund स्मॉल कैप की कैटेगरी का fund है। खास करके इस वीडियो को बनाने का मकसद है कि थोड़ी सी इसके लिए रिक्वेस्ट भी आई थी और साथ ही इसका, इस fund को लोग ज़्यादा रिकमेंड नहीं कर रहे हैं, यानी कि इस fund से दूर रहने की सलाह दे रहे हैं। वो क्या है, कैसे है, हम लोग पूरे fund के डिटेल में देखेंगे। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि स्मॉल कैप इक्विटी fund होते क्या हैं। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि जो भी मार्केट में लिस्टेड कंपनीज है और जिनका मार्केट कैप 5000 करोड़ या फिर उससे नीचे का है, वो कहलाती हैं स्मॉल कैप कंपनीज। और इस तरह की कंपनीज में जितना ज़्यादा एक्सपोजर होगा, जैसे कि पोर्टफोलियो में सबसे ज़्यादा एक्सपोजर जिस तरह के कैप का होता है उसे उस तरह के fund को कहते हैं। तो वहीं पे एटलीस्ट 65% जो एक्सपोजर होगा वो इस तरह की कंपनीज में होगा, यानी कम से कम fund manager को पैंसठ परसेंट यानी कि 65% इन्वेस्ट करना होगा स्मॉल कैप कंपनीज में। इसलिए इस fund को स्मॉल कैप इक्विटीज fund भी कहते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को डायरेक्ट और रेगुलर दोनों ही ऑप्शन मिलते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं इस fund के पूरे डिटेल के बारे में, इसके पास्ट रिटर्न जब से ये fund लॉन्च हुआ है और बीच में क्या-क्या किया है इस fund ने, fund के पोर्टफोलियो को देखेंगे किस तरह के स्टॉक इस पर लिस्टेड है। हम लोग कैलकुलेशन करेंगे एसआईपी पे। अगर आप 5000, 10,000, 50,000 इस तरह की एसआईपी या फिर 10 लाख तक लमसम करते हैं 5000 से लेकर के, तो आप लोगों का अमाउंट कितना बनेगा 15 सालों में। और आखिरी में बात करेंगे क्या आप लोगों को इस fund में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम लोग fund डिटेल को देखते हैं तो सारा कुछ आप लोगों का 6 अगस्त तक का है। तो रेगुलर और डायरेक्ट दोनों ऑप्शन मिल रहे हैं आपको इसमें। तो रेगुलर में एनएवी अभी तिरासी रुपये पचासी पैसे है और डिविडेंड की तैंतीस रुपये छत्तीस पैसे है। वहीं पे डायरेक्ट में इसकी एनएवी 91.81 रुपीज है और डिविडेंड में 38.17 है। अगर आप लोग इसकी बात करते हैं एक्सपेंस रेशियो की, तो रेगुलर में 1.93% का एक्सपेंस है और डायरेक्ट में आप लोगों को इस fund को मैनेज करने का खर्चा 1.04% देना होगा। तो अगर आप लोग इसके साथ डायरेक्ट ऑप्शन खोलना चाहते हैं तो डायरेक्ट ऑप्शन के साथ ही जाइएगा, वरना आप लोगों को ऑलमोस्ट 0.9% तक का नुकसान हो सकता है आप लोगों के एनुअलाइज रिटर्न में, क्योंकि ये सालाना एक्सपेंस रेशियो आप लोगों से लिया जाता है। बाकी कैटेगरी जो है स्मॉल कैप की है, इसके अंदर एसेट जो है 6,768 करोड़ का है। fund रेगुलर जो लॉन्च हुआ था वो थर्टीन्थ जैन 2006, यानी कि बहुत पुराना fund है, ऑलमोस्ट आप लोगों का 17 साल पुराना fund है, सॉरी 15 इयर्स पुराना fund है। और वहीं पे लॉन्च डेट की बात करते हैं तो ये जनवरी 2013 में लॉन्च हुआ था डायरेक्ट के साथ। और अगर आप लोग इसके बेंचमार्क को देखते हैं तो S and P B S E two fifty small cap T R I रखा गया है। तो चलिए इसके बारे में हम लोग काफ़ी डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं कंपेयर करके। और एग्जिट लोड इसका है, अगर आप लोग 365 दिनों के अंदर अंदर fund को विड्रॉ करते हैं, यानी कि यूनिट्स को विड्रॉ करते हैं, तो आप लोगों को उन यूनिट्स पे 1% का एग्जिट लोड भी देना होगा।
इन्वेस्टमेंट डिटेल अगर आप लोग देखते हैं तो इन्वेस्टमेंट इसमें 5000 आप लोग कर सकते हैं अगर लमसम करना चाहते हैं, मिनिमम है ये सारा कुछ। और एसआईपी आप लोग इसमें 500 से शुरू कर सकते हैं। अगर आप लोग एसआईपी में लमसम करना चाहते हैं तो 1000 कर सकते हैं मिनिमम, और मिनिमम विड्रॉ होगा 1000 की वैल्यू की यूनिट्स होंगे जितने भी बनती हैं उतना आप लोग विड्रॉ कर सकते हैं। fund का टाइप है ओपन एंडेड, यानी कि आप लोगों का किसी भी तरह का लॉक इन पीरियड इसमें नहीं है। पास्ट परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो रेगुलर ने काफी अच्छे रिटर्न दिए हैं पिछले एक साल में। जैसा कि आपने देखा कोविड की वजह से मार्केट काफी ज्यादा डाउनफॉल हुआ था, तो एक ईयर एब्सोल्यूट जो एक ईयर है यानी कि आज से लेकर के पिछले एक साल में तो 98.23% तक का पिछले तीन सालों का रिटर्न 13.33% का, पिछले पांच सालों का रिटर्न 13.02% का और पिछले 10 इयर्स का रिटर्न 19.75% रहा है। बाकी इस fund ने जब से लॉन्च हुआ है, जब से मार्केट में आया है आप लोगों के सामने ऑलमोस्ट 14.5% तक का रिटर्न मेंटेन किया है। अगर डायरेक्ट की बात करते हैं तो एक साल का रिटर्न ऑलमोस्ट 100% रहा है, यानी कि अगर आप लोग सौ रुपए लगाते तो सौ रुपए इसमें कमा लेते हैं आप लोग। थ्री ईयर का रिटर्न बात करते हैं तो 14.41%, फाइव ईयर के रिटर्न की बात करते हैं तो 14.23, और जब से डायरेक्ट आप लोगों के सामने आया तब से ये 21 पॉइंट यानी कि साढ़े इक्कीस परसेंट तक का रिटर्न निकाल करके दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। बाकी दोस्तों अगर हम लोग इसके कुछ टॉप टेन स्टॉक जो देखते हैं तो Deepak nitrite, Cyient, Finolex, JB chemical, CCL products, KPR mills, Quess, Equitas, Jyothy labs, Nesco, ICICI bank, HDFC भी है इसमें, हिंदुस्तान पेट्रोलियम। तो ओवरऑल अगर पोर्टफोलियो देखा जाए तो ठीक ठाक है। यहाँ पे फाइनेंशियल को काफ़ी ज़्यादा तवज्जो दिया गया है और खास करके लार्ज कैप और जेड कप के फाइनेंशियल सेक्टर को। और अगर आप लोग केमिकल सेक्टर में देखते हैं तो केमिकल सेक्टर में आने वाले दो तीन सालों में अच्छा खासा ग्रोथ देखा जा सकता है और सीमेंट सेक्टर में भी। तो केमिकल और सीमेंट का काफ़ी ज़्यादा कनेक्शन है। और अगर हम लोग बात करते हैं टेक में भी, तो टेक में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात करते हैं तो अगर आप लोग लॉन्ग टर्म में देखते हैं तो कुछ स्टॉक हैं इसमें जो कि अच्छे हैं और फ्यूचर में चल करके आप लोगों का बढ़िया ग्रोथ दिला सकते हैं और ये fund भी आप लोगों को अच्छा ग्रोथ दिला सकता है। बाकी हम लोग ब्लू स्टार की बात करते हैं, वोल्टास की बात करते हैं तो कुछ कह सकते हैं कि आप लोग इसमें सीजनी स्टॉक भी हैं जिनके सीजन में काफ़ी अच्छे रिटर्न देखने को मिलते हैं। तो ओवरऑल पोर्टफोलियो काफ़ी अच्छा डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। और हम लोग अगर इसके fund पोर्टफोलियो को देखते हैं तो इसका एसेट एलोकेशन ऑलमोस्ट 97% इक्विटी में है और 3% कैश एंड डेब्ट में है, कैश के इंस्ट्रूमेंट में है। और अगर आप लोग इसके इन्वेस्टमेंट को देखते हैं तो यहाँ पे इसका जो जे एंड कैप में है और लार्ज कैप में है, मिड कैप में इसमें थर्टी थर्टी फाइव परसेंट इन्वेस्ट करा गया है और स्मॉल कैप में ऑलमोस्ट 59% तक का इन्वेस्टमेंट। यानी कि अगर आप लोग ओवरऑल पोर्टफोलियो डिस्ट्रीब्यूशन को देखते हैं तो जो मिनिमम 65% का क्राइटेरिया है इस fund ने फॉलो नहीं किया है, ठीक है, थोड़ा सा रूल भी वायलेट किया है। तो ये इसके जियांट में 4% है और लार्ज कैप की कंपनीज में 2% का इन्वेस्टमेंट है। बाकी fund और बेंचमार्क को आप लोग कंपेयर करते हैं तो जो इसका बेंचमार्क है वो निफ्टी स्मॉल कैप 250 टीआरआई रखा गया है। तो 2009 के हम लोग क्राइसिस से देखते हैं, इसमें कुछ मेजर इवेंट्स को ही हम लोग कंपेयर करेंगे। तो 2009 में अगर आप लोग ये जो रेड कलर वाला है ये बेंचमार्क है और जो ब्लू कलर वाला है ये है fund के रिटर्न। ठीक है, तो 2009 में जब से ये fund लॉन्च हुआ है, मैंने रेगुलर का सारा डेटा दिखाया है क्योंकि रेगुलर का डेटा बहुत लंबा है, लगभग 15 साल का डेटा आप लोगों के सामने है। तो 2009 में इस fund ने माइनस नाइनटीन परसेंट का रिटर्न मेंटेन किया, वहीं पे रिटर्न क्या लोगों को नुकसान कराया और 2009 में जो बेंचमार्क है उसने माइनस ट्वेंटी वन परसेंट तक की नीचे की तरफ छलांग लगाई। बाकी 2014 की बात करते हैं तो 2014 में fund ने 2.5% और 2014 में बेंचमार्क ने 4.4% का रिटर्न मेंटेन किया, यानी कि यहाँ पे बेंचमार्क ने fund को आउट परफॉर्म कर दिया। 2016 में देखते हैं तो 16 में fund ने बेंचमार्क को आउट परफॉर्म किया है जो कि 8.16% का, और 2016 में बेंचमार्क ने 2.69% तक का रिटर्न मेंटेन किया। 2020 में देखते हैं तो 2020 ने भी fund में काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया, यानी कि अगर आप देखते हैं तो 8.67% का जब से ही fund लॉन्च हुआ है तब से का दिखा रहा हूं। बाकी अगर आप लोग पिछले 3 सालों का देखते तो ये नीचे की तरफ ग्राफ दिखता, तो आप लोगों को 8.67% का इसमें रिटर्न देखने को मिलता और बेंचमार्क ने 2.95% तक का रिटर्न मेंटेन किया जब से लॉन्च हुआ, यानी कि 2006 से आप लोग इसका कंपैरिजन देख रहे हो। 2021 में आते तो आप लोगों का जो ये fund का रिटर्न होता वो 14.58% होता और 2021 में बेंचमार्क का रिटर्न जब से इस fund के साथ कंपैरिजन कर रहे हैं तब से ये 10% का आप लोगों को रिटर्न मेंटेन करके देखता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो fund ने बेंचमार्क को कुछ जगहों पे जहां पे बीट करना चाहिए अच्छा खासा बीट किया है और आउट परफॉर्म भी किया है। तो एक तरीके से fund की डिस्ट्रीब्यूशन और fund की मैनेजमेंट काफी अच्छी है। बाकी fund manager की बात करते हैं तो मिस्टर जानकी राम जो कि 2008 से इस fund को मैनेज कर और काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस है इनका। बाकी ये और भी फंड्स को मैनेज करते हैं, फ्रैंकलिन इंडिया का Prima fund, flexi cap fund, opportunity fund, equity advantage fund और टैक्स शील्ड fund. तो इनको एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है। अगर आप लोग इसके साथ हैं fund के साथ तो ये fund manager पे आप लोग भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि मुझे भी इन पे भरोसा है, इनके एक्सपीरियंस, इनके fund मैनेजमेंट और इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन शिप है और अदर fund में भी देखेंगे तो काफ़ी अच्छे तरीके से इन्होंने किया है। बाकी अगर आप लोग लमसम और सिप की कैलकुलेशन करते हैं तो अगर आप लोग रेगुलर को देखते हो तो लगभग साढ़े चौदह परसेंट का रिटर्न जब से ये fund लॉन्च हुआ है तब से का मेंटेन किया है। तो अगर आप लोग इसमें एसआईपी करते हैं 1000 की, 5000 की, 10000 की, 15000 की, 20000 की, 15 सालों के लिए, तो इस तरह के रिटर्न आप लोगों के बनेंगे। मैं सभी रिटर्न्स आप लोगों को पढ़ करके नहीं बताने वाला हूं, लेकिन कुछ मेजर रिटर्न अगर आप 15000 की एसआईपी 15 सालों के लिए करते, अगर पिछले 15 सालों की बात करते हैं तो आप लोगों को 84 लाख रुपीस तक का रिटर्न मेंटेन होता है, यानी कि 84 लाख 78,000 तक का वेल्थ आप लोगों का क्रिएट हो जाता। 20,000 के एसआईपी करते तो आप लोगों को 1.13 सीआर यानी कि एक करोड़ तेरह लाख रुपए तक का fund यहाँ पे इकट्ठा हो जाता। वहीं पे अगर आप लोग लमसम करते पाँच हजार, पचास हजार, एक लाख, पाँच लाख और दस लाख की, तो यहाँ पे आप लोगों का thirty five thousand three point five six lakh, seven point one three lakh और फिफ्टी फाइव लाख पे आप लोगों का जो लमसम अमाउंट होता है पंद्रह सालों में थर्टी फाइव लाख तक ग्रोथ हो सकता है और टेन लाख में seventy one point three seven lakh जो present C A G R return maintain हुआ है जब से ये fund लॉन्च हुआ है, रेगुलर की मैं बात कर रहा हूं। बाकी अगर आप लोग डायरेक्ट को देखते हो तो डायरेक्ट ने जब से 2013 से अभी तक का रिटर्न मेंटेन हुआ है वो 21.50%, तो मैंने 21% पे सिंपली निकाला है आप लोगों के सामने। सेम एसआईपी जितने भी आप लोग करते पंद्रह साल के लिए, तो आप लोगों का जो पंद्रह हजार की एसआईपी होती पंद्रह साल तक के लिए वो होती 1.99 सीआर तक, यानी कि एक करोड़ निन्यानवे लाख, ऑलमोस्ट टू करोड़ रुपीस तक का fund यहाँ पे एक्युमुलेट हो जाता। वहीं पे ट्वेंटी थाउजेंड की एसआईपी करते तो पंद्रह सालों में 2.66 करोड़ तक का fund यहाँ पे आप लोगों का एक्युमुलेट हो सकता था। ये केवल और केवल कैलकुलेशन है, इस fund से इतना रिटर्न आगे मेंटेन होगा कि नहीं होगा ये fund और fund के परफॉर्मेंस के ऊपर है। बाकी आप लोगों का जो सीएजीआर रिटर्न है उसके हिसाब से देखा जाए तो इस तरह के जो वैल्यू है आपके पोर्टफोलियो की वो हो सकती थी अगर आप लोग इसमें इतना इन्वेस्टमेंट करते हैं। उसी तरह से लमसम में देखते हैं आप लोग तो लमसम में भी पाँच हज़ार का लमसम पंद्रह सालों में नाइन्टी टू थाउजेंड, पाँच हज़ार, पचास हज़ार का नाइन पॉइंट थ्री लाख और एक लाख का एटीन पॉइंट फाइव सिक्स लाख और फाइव लाख का ninety two point eight one lakh और वन, टेन लाख का one point eight five C R यानी कि एक करोड़ पचासी लाख रुपए तक का आपका fund इकट्ठा कर देता है अगर आप लोग लमसम अमाउंट इसमें इन्वेस्ट करते। तो दोस्तों बात करते हैं कि क्या आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हो कि अगर आपका लॉन्ग टर्म का गोल है तो ही इन्वेस्ट करो। अगर शॉर्ट टर्म के भी गोल है जैसे कि तीन से पाँच साल के भी मैं कहूँगा, मीडियम टर्म जो आप लोग कहते हो, तो आप लोग इसमें मत आओ। अगर आप लोग पंद्रह बीस साल के लिए इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हो या फिर दस साल से ज़्यादा के लिए, तो मैं कहूँगा कि आप लोग इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों को बता सकता हूं कि अगर आपका गोल कंप्लीट हो गया है तो आप लोग इस fund को छोड़ दो, क्योंकि फ्रैंकलिन को लेकर के कई सारी बातें चल रही हैं। छः सात fund इसके जो डेप्ट सिक्योरिटीज़ के थे वो बंद हो चुके हैं, उन पे you know cases चल रहे हैं, तो मे बी फ्यूचर में कुछ हो सकता है, उसका इससे लेना देना तो नहीं है लेकिन कुछ हो सकता है। तो फ्रैंकलिन कंपनी एक तरीके से थोड़ी सी दिक्कत में चल रही है, तो अगर आपके गोल अचीव हो गए हैं तो आप लोग उसको एग्जिट कर सकते हो। बाकी अगर जो लोग हैं इसके साथ वो बने रह सकते हैं, आपका fund का कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अगर आपके पास दूसरे ऑप्शंस हों, क्योंकि देखिए इस तरह की कैटेगरी में आप लोगों के सामने बहुत सारे ऑप्शन है। स्मॉल कैप में आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि मैंने किस तरह से इन्वेस्ट करा है और एच में क्यों मैंने इन्वेस्ट करा है, एक्सिस में मैंने क्यों इन्वेस्ट करा है। तो एक्सिस स्मॉल कैप के बारे में बात करा था मैंने, जिसमें आप लोगों को बताया था कि तीन बेस्ट fund हैं तो उनमें कौन कौन से और किस तरह से वो बेस्ट हो सकते हैं, तो वो वीडियो आप लोग जाकर के देखिए। आप लोगों के सामने स्मॉल कैप की एक बड़ी कैटेगरीज है, आप लोग केवल हंड्रेड परसेंट का रिटर्न देख करके पिछले एक सालों का उसके लिए परेशान मत होइए। कई स्मॉल कैप्स ने हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न मेंटेन किए हैं। तो अगर आप लोग अभी फिलहाल इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मैं कहूंगा कि आप लोग अवॉइड कर सकते हैं, आप दूसरे ऑप्शंस को देख सकते हैं, दूसरे fund को देख सकते हैं। बाकी कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मुझे सोशल मीडिया पे भी आकर के फॉलो कर सकते हैं, वहां भी आप लोग अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं। बाकी दोस्तों आप किस fund का रिव्यू चाहते हो वो आप लोग मुझे नीचे बता देना, जिससे कि मैं आप लोगों को आने वाली वीडियोस उस पर ला करके दे सकूं। अगर आप लोग इस fund में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो नीचे डीमेट अकाउंट के लिंक है, वहां से आप लोग खोल सकते हो और इन्वेस्ट कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली हर एक वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सकेंगी। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।